कालर श्यानल के मोस्ट लवेवल शोज में से एक बाली का वधू काफी मशूर रहा था आपको मालूम हो तो बाली का वधू को काफी पसंद किया गया इस शोँ में छोटी बाली का वधू बनकर आनंदी के किरदार से घर-घर में पहचान बनाने वाली अवी का गवर आज कैसे जिन्दगी जी रही है कितनी बदल गई है वो और कितनी ग्लैम्रस उनकी लाइफस्टाइल हो गई है छोटी आनंदी के किरदार से घर घर में मश्हूर होने वाली अवी का गौर की इस होपसुरत अंदाज की हम बात करेंगे जिनें देख कर आप तारीफ किये बिना नहीं रह पाएंगे जी हाँ अवी का गौर कितने सुन्दर दिखती हैं और बड़ी होने के बाद तो काफी एन ग्लैमरस, प्रोफिशनल और बहुत जादा स्टाइलिश और मिच्योर भी हो गई हैं ये देखकर कहना गलत नहीं होगा गौर करने वाली बात ये है कि शो बाली का बदू के बाद अवी का गौर को देखा गया था ससुराल सिमर का में सिमर की छोटी बेहन के गिरदार से उसकिरदार से भी अवी का गौर को काफी जादा बड़ी पहचान मिली हर रोल में फिट बैठने वाली मासूम आनंदी आज कितनी बदल गई हैं मासूम दिखने वाली आनंदी आज कितनी हाट एंड ग्लैमरस हो गई हैं ये आप उनकी तस्वीरे देखकर पड़ती उमर के स साथ उनके बदले अंदास देखकर समझ गए होंगे कि उनके शौक भी काफी बदल गए हैं आज आनंदी को इस तरह से जिन्दगी जीते हुए देखा जा रहा है अभिनाश मुखरजी के साथ रोमैंस का तड़का लगा कर जिस आनंदी को अपने से बहुत जादा उमर में बड़े आक्टर के साथ रोमैंस करने के लिए चर्शा में देखा गया था आज वो अपने जिन्दगी बड़े ही खुशाल तरीके से गुजार रही है साल 2008 में बाली का वदू शो आया और 8 साल तक ये शो टीवी टाउन में चला जिसमें आनंदी को कई सालों तक रास करते देखा गया और फिर वही चोटी आनंदी आज जब बड़ी हो गई है तो उन्हें ग्लैमर का तड़का लगाते देखा जाता है जी हाँ दीवाना बनाती है वो इंस्टाग्राम और ट्विटर पर अपनी फोटो से मेकप को लेकर बात की जाए तो मेकप का भी उन्हें बहुत ज़ादा शौक है फैशन वीक में भी उन्होंने हिस्सा लिया बेस्ट मॉडल का खिताब भी अवीका गौर जी चुकी है गुजराती परिवार से तालुगात रखने वाली अवीका गौर ने दस साल की उमर में ही फैशन वीक में हिस्सा लिया था शो से सुराल सेमर का के बाद बेंतिहां और राश कुमार आरियन लाडो वीरपूर की मरदानी जैसे शोस में काम किया नेक्स्ट नाइं यूजरूम से तरपतिक रिपोर्ट